किसान भाइयों, सावधान, बहुत जल्द मध्य प्रदेश में होगी जोरदार बरसात। किसान भाइयों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, मैंने दो तीन दिन पहले अपने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि मौसम विभाग के अनुसार 4 दिसंबर को बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव का क्षेत्र विकसित होने वाला है, जो निम्न दबाव का क्षेत्र 6 दिसंबर को डिप्रेशन या फिर डीप डिप्रेशन में बदल जाएगा। और फिर उस डिप्रेशन या फिर डीप डिप्रेशन की वजह से 10 दिसंबर, 11 दिसंबर और 12 दिसंबर को मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। लेकिन मौसम विभाग के अनुसार अभी तक उस डिप्रेशन या फिर डीप डिप्रेशन का रूट क्लियर नहीं है। मतलब कि मौसम विभाग हर 24 घंटे में उस डिप्रेशन या फिर डीप डिप्रेशन के रूट में फेरबदल कर रहा है, जिसकी वजह से मैंने अपने कल के वीडियो में आपको बताया था कि मध्य प्रदेश में बारिश की गतिविधियाँ थोड़ी कम देखने को मिलेगी। लेकिन आज के नए अपडेट के अनुसार बात करें तो मध्य प्रदेश में इस वेदर सिस्टम का काफ़ी ज़्यादा असर देखने को मिलेगा और मध्य प्रदेश में 10, 11, 12 और 13 दिसंबर को बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। तो अब अगर थोड़ी डिटेल से बात करें तो किसान भाइयों, 4 दिसंबर को बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बनेगा, जो 6 दिसंबर को डिप्रेशन या फिर डीप डिप्रेशन में तब्दील हो जाएगा और 8 दिसंबर को दक्षिणी राज्यों में इस वेदर सिस्टम की वजह से बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी और 9 दिसंबर को इस वेदर सिस्टम का दायरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और 10 दिसंबर को इसका मध्य प्रदेश में भी काफ़ी ज़्यादा असर देखने को मिलेगा। अब अगर थोड़ी डिटेल से बात करें तो किसान भाइयों, मध्य प्रदेश के दक्षिण पूर्वी राज्यों जबलपुर, नरसिंहपुर, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, सिवनी, छिंदवाड़ा, मंडला, बालाघाट, हरदा, नर्मदापुरम, बैतूल, बड़वानी, बुरहानपुर, खंडवा, धार, इंदौर, इन जिलों में 10 दिसंबर के दौरान बारिश होने की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। इन जिलों के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बरसात होगी तो कुछ स्थानों पर तेज बारिश भी हो सकती है। इसके अलावा अगर 11 दिसंबर की रिपोर्ट देखें तो 11 दिसंबर के दौरान मध्य प्रदेश में बारिश की गतिविधियाँ फिर से कम हो जाएगी। हालाँकि कुछ क्षेत्र जैसे कि बैतूल, नर्मदापुरम, इसके अलावा नीमच मंदसौर के कुछ हिस्सों में बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। हालाँकि बारिश की इंटेंसिटी बहुत ही कम रहेगी, कुछ क्षेत्रों में बादल छाए रहेंगे तो कुछ क्षेत्रों पर हल्की फुल्की बौछारें गिर सकती है। लेकिन 12 दिसंबर से मध्य प्रदेश में फिर से बारिश की गतिविधियाँ बढ़ने की संभावना है। 12 दिसंबर से मध्य प्रदेश के धार, झाबुआ, अलीराजपुर, बड़वानी, खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर, हरदा, नर्मदापुरम, बैतूल और भोपाल तक बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी और इस दौरान नीमच मंदसौर के हिस्सों में भी बादल छाए रहेंगे तथा उत्तरी जिलों में भी कुछ हिस्सों पर बादल छाए रहेंगे। तो किसान भाइयों, इसके अलावा अगर 13 दिसंबर की रिपोर्ट देखें तो 13 दिसंबर के दौरान भी मध्य प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्रों धार, झाबुआ, अलीराजपुर, इंदौर, उज्जैन, बड़वानी, खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर, हरदा, नर्मदापुरम, बैतूल, भोपाल, रायसेन इन जिलों में बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं। तो किसान भाइयों, अगर ओवरऑल मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करें तो मौसम विभाग के मौजूदा अपडेट को देखते हुए यही लग रहा है कि मध्य प्रदेश में 11, 12 और 13 दिसंबर को बारिश की गतिविधियाँ ज़रूर देखने को मिलेगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और अगर मौसम विभाग के द्वारा कुछ नया अपडेट जारी किया जाता है तो उसकी जानकारी आपको हमारे चैनल पर तुरंत मिल जाएगी। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।